हेलो दोस्तों, मैट्रिक इंटर के दो लाख से अधिक बच्चे ग्रेस अंक से पास। मैट्रिक और इंटर में जो बच्चे फेल हो गए थे एक या दो सब्जेक्ट में, उन बच्चों को ग्रेस अंक देकर पास कर दिया गया है बिहार बोर्ड की तरफ से। बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर में एक या दो विषय में फेल दो लाख चौदह हज़ार दो सौ सतासी विद्यार्थियों को ग्रेस अंक देकर पास कर दिया गया है। इसमें एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ सतहत्तर बच्चे मैट्रिक के थे और बहत्तर हज़ार छः सौ दस विद्यार्थी इंटर के शामिल हैं। कोरोना संक्रमण के चलते बिहार बोर्ड ने यह निर्णय लिया है। इस निर्णय से विद्यार्थियों के एक साल बर्बाद होने से बच जाएंगे। वर्ष 2020 में मैट्रिक और इंटर में कुल मिलाकर तीन लाख चालीस हज़ार छः सौ सैंतीस विद्यार्थी एक या दो विषय में फेल हो गए थे। इन छात्रों के लिए बोर्ड द्वारा कंपार्टमेंटल परीक्षा आयोजित करना था। चूँकि अभी कोरोना संक्रमण के कारण परीक्षा आयोजित करना संभव नहीं है, ऐसे में बिहार बोर्ड ने कंपार्टमेंटल परीक्षा देने वाले छात्रों को ग्रेस अंक देकर उत्तीर्ण कर दिया गया है। छात्रों को कितना ग्रेस अंक दिया गया है यह बोर्ड द्वारा जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन बच्चे अपना रिजल्ट लेकिन बच्चे अपना रिज़ल्ट वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। गुरुवार को बोर्ड द्वारा ऑनलाइन B S E B dot in पर उत्तीर्ण छात्रों की सूची जारी कर दी गई है। छात्र अपना रिज़ल्ट बिहार बोर्ड के website online B S E B dot in पर जाकर देख सकते हैं। छात्र बोर्ड की वेबसाइट पर अपना नाम और रोल नंबर डालकर रिज़ल्ट देख सकते हैं। इंटरमीडिएट परीक्षा में कुल छियालीस हज़ार पाँच विद्यार्थी एक विषय में और छियासी हज़ार चार सौ इक्यासी विद्यार्थी दो विषय में फेल हो गए थे। वहीं मैट्रिक की परीक्षा में एक विषय में एक लाख आठ हज़ार चार सौ उनसठ और दो विषय में निन्यानवे हज़ार छः सौ अट्ठासी विद्यार्थी फेल हो गए थे। एक बात आपको बता दूं कि जो बच्चे बहुत ही कम अंक से पीछे रह गए थे, पास होने से रह गए थे, उन्हीं बच्चों को ग्रेस अंक देकर पास किया गया है। जो बच्चे एक या दो विषय में फेल थे उन्हीं बच्चों को पास किया गया है। जो दो से ज़्यादा विषय में फेल थे उनको ग्रेस अंक देकर पास नहीं किया गया है।